बारां में एक युवक को जिंदा जलाकर हत्या कर दी गई है। जी हां, आपने सही सुना है, जिससे पूरे इलाके में सनसनी फैल गई है और इस घटना से कानून व्यवस्था पर एक धब्बा निशाना लगता है। मामला सदर थाना इलाके के बामला का है, जहां एक युवक को मोटरसाइकिल समेत जिंदा जला दिया गया। हत्या की आशंका को लेकर सदर पुलिस जांच में जुटी है। शव जला होने से अभी युवक का शिनाख्त वैसे नहीं हो पाया है। आपको बताते चलें कि कोटा से पुलिस की फॉरेंसिक और डॉग स्क्वाड टीम पहुंच चुकी है। वहीं सूचना मिलने पर एस पी और डी एस पी ने घटनास्थल का मुआयना किया है। डी एस पी ने पत्रकारों से बात करते हुए कहा है कि किसी ने बाइक समेत युवक को जलाकर उसकी हत्या कर दी है, इसलिए पुलिस सभी पहलुओं पर अच्छे से जांच कर रही है। साथ ही ग्रामीणों से भी जानकारी जुटाई जा रही है, जिनके आधार पर पुलिस मामले की पड़ताल कर रही है। मामले के खुलासे के लिए आपको बताना चाहेंगे, पुलिस टीम गठित कर दी गई।
एक मोटरसाइकिल पे एक व्यक्ति की जली हुई लाश है। इसके बारे में डॉग स्क्वाड को बुलाया गया है, एफ एस एल टीम को बुलाया गया है और हम पूरा प्रयास कर रहे हैं कि इसके बारे में पता लगाएं कि ये कौन व्यक्ति था और इसके पीछे कौन लोग हैं और इसका पूरा खुलासा करें।
और हमारे साथ ब्रजेश कुमार हमारे संवाददाता जुड़ गए इस खबर पर अहम जानकारी देने के लिए। ब्रजेश जी, एक बात बताइए कि कितने बजे की घटना है ये?
जी बिल्कुल, मैं आपको बता देता हूं कि बारह के समीप बामला गांव के पास एक मोटरसाइकिल भी जली हुई थी और एक युवक जला हुआ था। ये घटना हालांकि देर रात की थी, लेकिन ग्रामीणों और आसपास के लोगों ने इसकी सूचना आज दोपहर को एक बजे दी है। जहां पर बारह सदर थाना पुलिस और डी वाई एस पी एस पी सहित कई अधिकारी पहुंचे हैं मौके पर, जहां उन्होंने पूरी जांच और पूरे मामले की तफ्तीश की है। हालांकि मोटरसाइकिल के नंबर वो व्यक्ति का पता नहीं चल पाया है कि ये कौन व्यक्ति था और इसकी हत्या की है, किसने जलाया है। ये मामला अभी अनुसंधान में पुलिस के द्वारा इसका अनुसंधान किया जा रहा है।
जी, और प्रशासन का इस पे क्या कहना है?
जी बिल्कुल, पुलिस का कहना है कि जो कोटा से एफ सी एस की टीम पहुंची है उससे जांच की जा रही है और जो व्यक्ति जिसकी हत्या हुई है या जिसको जलाया गया है उस व्यक्ति वो व्यक्ति कहाँ का रहने वाला था, आ, क्या करता था, वो यहाँ कैसे पहुंचा और किसने इसके साथ ये घटना घटित करी है, इस मामले को लेकर अनुसंधान किया जा रहा है।
और ब्रजेश जी, एक बात बताइए कि इस मामले में खुलासा कब तक होने की संभावनाएं जताई जा रही हैं?
जी, पुलिस की टीमें गठित कर दी गई है। बारह जिला पुलिस अधीक्षक राजकुमार चौधरी ने बताया है कि हमने दो से तीन टीमें अलग अलग गठित करी है और इसका अलग अलग तरीके से अलग अलग एंगल से इसके का अनुसंधान किया जा रहा है। जल्दी इसका खुलासा किया जाएगा।
जी, बहुत बहुत धन्यवाद महत्वपूर्ण जानकारी हमें बताने के लिए।
और बड़ी ब्रेकिंग आ रही है कि दिन दिहाड़े नवलगढ़ रोड पर फायरिंग में एक युवक घायल हो चुका है। जी आपको बता दें, बाइक सवार युवकों ने फायरिंग की है और बाइक से जा रहे युवक पर ताबड़तोड़ फायरिंग की गई है। फायरिंग के बाद आपको बता दें बाइक सवार जितने भी लोग थे वहां से फरार हो चुके हैं और सूचना मिलने पर उद्योग नगर थाना पुलिस मौके पर पहुंच चुकी है। आपसी रंजिश का ये पूरा जो मामला है बताया जा रहा है, इससे पता लग रहा है, अभी तक जो जानकारी मिल रही है उससे ये समझ में आ रहा है कि आपसी रंजिश का मामला था, जिस वजह से बाइक सवार लोगों ने दूसरे एक युवक पर फायरिंग की और फायरिंग के बाद पुलिस ने आ, नाकाबंदी करा दी है। तो हम आपको ब्रेकिंग बता रहे हैं कि बड़ी ब्रेकिंग आ रही है, फायरिंग से दहला सीकर, जैसा कि आप देख सकते हैं दिन दिहाड़े नवलगढ़ रोड पर फायरिंग हुई है और फायरिंग में एक युवक का घायल भी हो चुका है और आपसी रंजिश की जो ये घटना है वो सामने आ रही है। पुलिस हालांकि वहां पर पहुंच गई है और पूरे तरह से अब पुलिस वहां पर है और वो जांच पड़ताल में लगी है। बाइक सवार युवकों ने फायरिंग की थी और बाइक से जो युवक था उस पर फायरिंग हुई है और उस पर और हमारे साथ संवाददाता जगदेश सिंह जुड़ गए हैं, जिनसे हम महत्वपूर्ण जानकारी लेंगे। जगदेश जी, एक बात बताइए कि ये आपसी रंजिश की जो बात है तो आखिर उस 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 पर कुछ बात पता चल रही है कि क्या थी आपसी रंजिश?
जी, अभी तक ऐसा कुछ भी सामने नहीं आया है, लेकिन माना जा रहा है प्रारंभिक तौर से कि हो सकता है कि ये आपसी रंजिश का मामला हो, लेकिन जो है बाइक सवार दोनों युवक थे, उन पे पीछे से पहले बदमाशों ने दूसरी बाइक से टक्कर मारी है। टक्कर मारने के बाद में जो है बदमाशों ने एक युवक जो गली में दौड़ रहा था उसके पीछे से जो है फायरिंग की है। और ये घटना सीकर शहर के जो मुख्य जो रोड है नवलगढ़ रोड उस पर हुई है।
जी।
और जो दिन दहाड़े ऐसी वारदात बदमाशों ने की है, जिसके चलते है जो लोगों में भी जो है दहशत का माहौल है। और वहीं सूचना मिलने के बाद उद्योग नगर थाना पुलिस और पुलिस अधिकारी भी पहुंचे।
जी जी बहुत बहुत धन्यवाद आपका महत्वपूर्ण जानकारी देने के लिए। फिलहाल बढ़ेंगे अगली खबर की ओर जो कि आ रही है dholpur से आ रही है अगली खबर। dholpur में हथियार की नोक पर आपको बता दें परिवार को बंधक बनाकर लाखों की लूट का मामला सामने आया। जी हां, सदर थाना क्षेत्र के मरौली का पूरा गांव का मामला ये बताया जा रहा है, जहां हथियार के दम पर एक परिवार को बंधक बनाया गया। इतना ही नहीं और लाखों रुपए की लूट का भी ये जो पूरा अंजाम है उसे दिया गया है। घटना के अंजाम को दिया गया है। बदमाशों पर पच्चीस हजार रुपए की नकदी के साथ लाखों रुपए की कीमती आभूषण लूट कर फरार होने का आरोप लगा हुआ है। घटना को लेकर पीड़ित लवकुश ने बताया कि रात के समय वह अपने परिवार के साथ घर के अंदर सो रहा था। घर के बाहर ट्रॉली में उनके गांव का रहने वाला एक युवक हरकेश जिसका नाम है वो भी वहां पर सो रहा था। इसी दौरान आधा दर्जन जो वहां पर नकाबपोश बदमाश हैं वो घर के अंदर आते हैं और ट्रॉली में सो रहे युवक जो हरकेश जिसका नाम था उसके साथ मारपीट करते हैं पहले, फिर पीड़ित के घर को आ, खाना खाने के लिए वो खुलवाते हैं, जिसके बाद बदमाशों ने घर के सभी लोगों को बंधक बनाकर महिलाओं के साथ मारपीट की। आप देख सकते हैं तस्वीरों में साफ जाहिर हो रहा है कि कितने बेरहमी से और कितने गंदे तरीके से मारपीट हुई है और लूट की जो वारदात है उसको अंजाम दिया गया है। पुलिस की अगर बात करें तो वही पुलिस ने अलग अलग धाराओं में मामला दर्ज कर लिया है। जिले में लगातार हो रही घटना एवं वारदातों से पुलिस की कार्यशैली पर एक सवाल भी खड़ा हो रहा है। और हमारे साथ इसी खबर पर और बात करने के लिए हमारे संवाददाता नीरज जी जुड़ गए हैं। नीरज जी, मुझे एक बात बताइए कि ये आ, कितने बजे की घटना है और ये आखिर ये कैसे हो गया, इसमें प्रशासन की चूक क्या थी?
देखिए, मैं आपको बता दूं, यह रविवार मध्यरात्रि का पूरा मामला है। मुरलीपुरा गांव की जो सदर थाना क्षेत्र का गांव है, वहां की यह पूरी की पूरी वारदात है। बीती रात अज्ञात आधा दर्जन हथियारबंद बदमाश लवकुश के मकान पर पहुंच जाते हैं। ट्रॉली बाहर एक ट्रॉली है, उसमें एक युवक अन्य सो रहा था जिसको जगाया जाता है। उसके बाद उससे खाना मांगा जाता है कि हमारे लिए खाने की व्यवस्था की जाए। फिर इस परिवार पर जो हमला किया जाता है, जो परिवार है लवकुश का, परिवार के साथ लाठी डंडों से वहां पर मारपीट की जाती है। फिर उसके बाद हथियारों की नोक पर संदूक बक्से आदि के लॉकर तोड़कर उनसे लूट की जाती है। करीब पच्चीस हजार की नकदी के साथ लाखों कीमत के आभूषणों पर हाथ साफ किया है। फिलहाल जो पूरा घटनाक्रम हुआ है वो पुलिस के लिए बड़ी चुनौती है और इसमें कोई यहाँ पर दो राय नहीं है कि पुलिस की उस व्यवस्था पर सवालिया निशान खड़े हो रहे हैं जिसका पुलिस दम भरती है।
हम्म जी
आमजन में विश्वास एवं अपराधियों में भय।
जी आ, आ, नीरज जी, आप हमारे साथ बने रहिए, हम हम आप पुनः आपके पास लौटेंगे। फिलहाल बढ़ते हैं अगली खबर की ओर जो कि आ रही है dholpur से ही। dholpur में बड़ी शहर में आपको बता दें असामाजिक तत्वों का एक पत्थरबाज गैंग सक्रिय हो गया है। गैंग में मौजूद करीब एक दर्जन युवक लामबंद होकर शहर के गली मोहल्ले में घूमते रहते हैं और मकानों पर पत्थर फेंकते रहते हैं। आप देख सकते हैं सीटी सी सी टी वी कैमरे में भी कैद है ये तस्वीरें जिसको आप देख रहे हैं, जिससे लोगों में भारी दहशत देखने को आ रहा है। शहर के छपेटी पाड़ा मोहल्ले की घटना सी सी टी वी कैमरे में कैद हो चुकी है, जैसा आप देख सकते हैं। शहरवासियों ने घटना से पुलिस को अवगत भी करा दिया है, लेकिन पुलिस असामाजिक तत्वों को पकड़ने में अभी तक नाकाम साबित हो रही है।
आठ दस लड़के हॉस्पिटल की तरफ से करीब एक बज के नौ मिनट आठ सात मिनट के करीब मोहल्ले में भागते हुए निकले और उन्होंने पत्थर फेंकना चालू कर दिया। दो एक पत्थर यहाँ लगे हुए हैं। काफ़ी जोर से आवाज़ आई। मैंने जैसे ही गेट खोला, जैसे ही लड़के भागते हुए निकल रहे थे, वो रुके नहीं।
हालांकि प्रशासन अपनी पूरी कार्रवाई कर रहा है। कल रात को कोतवाल साहब आए थे, उन्होंने भी सी सी टी वी की फुटेज लिए है, पर इस तरीके की वारदात पर अंकुश लगना बहुत जरूरी है, जिससे पब्लिक दहशत में न रहे।
और नीरज शर्मा हमारे साथ हैं जिनसे हम बात करेंगे इस पूरे मामले पर। नीरज जी, मुझे एक बात बताइए कि आखिर ये कितने समय से चल रहा है? पहला तो प्रश्न ये बनता है। दूसरी बात कि ये सामाजिक तत्वों को पकड़ने में अभी तक जो नाकाम साबित हो रही है पुलिस, आखिर ऐसा क्यों है?
देखिए, ये कोई पहली मर्तबा यह मामला नहीं हुआ है। जैसा शहर के लोगों ने हमें बताया कि दो तीन दिन पूर्व से यह ऐसा माहौल शहर में चल रहा है। बाड़ी शहर के अन्य मोहल्ले हैं, उनमें भी इस तरह की घटना वहां पर देखने को मिली है। करीब एक दर्जन युवक हैं, असामाजिक तत्व। रात्रि को ये लोग लामबंद होकर शहर के बाजारों में घूमते हैं, भ्रमण करते हैं और इनका पत्थर फेंकने का काम होता है। हाथों में पत्थर लेते हैं, छत, खिड़कियां और दीवारों पर इनके द्वारा पत्थर फेंके जाते हैं, जिससे लोगों में एक दहशत का माहौल यहाँ पर देखा जा रहा है। वहीं अगर पुलिस की कार्यशैली की यहाँ पर बात की जाए तो अभी तक आरोपियों को पकड़ने में पुलिस नाकाम साबित रही है, जिससे पुलिस की कार्यशैली पर एवं रात्रि गश्त व्यवस्था पर सवालिया निशान खड़े होना लाजमी है।
जी हम्म जी बट नीरज जी, आखिर पुलिस क्यों नाकाम रही है? बड़ा प्रश्न तो ये बनता है कि जब इतने आसाम ये इतने प्रॉब्लम्स आ रहे हैं तो पुलिस आखिर नाकाम क्यों रही है?
हालांकि देखिए, थाना प्रभारी हैं जो एस एच ओ हैं कोतवाली के, उन्होंने पूरे घटनाक्रम को लेकर यहाँ पर दावा किया है कि जो सी सी टी वी आया उसके आधार पर आरोपियों को यहाँ पर चिन्हित किया, आरोपियों को शीघ्र गिरफ्तार कर मामले में कानूनी कार्रवाई करने की यहाँ पर बात कही है।
जी जी बहुत बहुत धन्यवाद नीरज जी, आपने महत्वपूर्ण जानकारी साझा की है। फिलहाल बढ़ेंगे बड़ी खबर की ओर और बड़ी खबर आ रही है बांसवाड़ा से। जी हां, बांसवाड़ा से बड़ी खबर यह है कि बांसवाड़ा लोकसभा सीट से Congress उम्मीदवार पार्टी से निष्कासित हो गए हैं। Arvind Damor को छह साल के लिए निष्कासित कर दिया गया है। तो बांसवाड़ा से बड़ी खबर है, जैसा कि हम दिखा रहे हैं आपको NDTV Rajasthan के माध्यम से। बांसवाड़ा लोकसभा सीट से Congress उम्मीदवार पार्टी से निष्कासित हो गए। Arvind Damor को छह साल के लिए निष्कासित कर दिया है Congress ने। Congress का बांसवाड़ा डूंगरपुर सीट से एक गठबंधन हो चुका था और बीएपी से गठबंधन के बाद नाम वापस नहीं लिया गया नहीं लिया गया था। Congress प्रत्याशी Arvind Damor को नामांकन लेना था वापस और आपको बता दें कि दोपहर तीन बजे तक थी नामांकन वापस लेने की अंतिम समय। तो जैसा कि आप जान देख सकते हैं, Congress प्रत्याशी Arvind Damor को निष्कासित कर दिया गया है। तीन बजे तक की नामांकन वापस लेने की समय थी और रांधवा ने बाप के साथ गठबंधन नहीं करने का ऐलान किया।
तो बड़ी खबर आ रही है, बीएपी से गठबंधन के बाद नाम वापस नहीं लिया था और Congress प्रत्याशी Arvind Damor को नामांकन लेना था वापस, लेकिन वो ले नहीं पाए थे। और दोपहर तीन बजे, आपको बता दें, दोपहर तीन बजे तक ही नामांकन जो वापस लेने की जो पूरी प्रक्रिया थी, समय था, वो उसी समय, वो सीमा वही थी। लेकिन अब रांधवा ने बाप के साथ गठबंधन का ऐलान नहीं किया था पहले। और बांसवाड़ा से बड़ी खबर है ये, और इसी सिलसिले में हम बात करेंगे, हमारे संवाददाता हैं सुभाष मेहता। लेकिन हम जैसे अपने दर्शकों को दिखा पा रहे हैं कि बड़ी खबर आ रही है ये, आप देख सकते हैं। फिलहाल बढ़ते हैं अगली खबर की ओर, जो कि आ रही है chittorgarh से। chittorgarh में हिंदुस्तान जिंक से मुआवजे की मांग को लेकर एक किसान युवक मोबाइल टावर पर चढ़ गया। आपने सही सुना है। घोसंडा डैम के डूब क्षेत्र से कई किसानों को अभी तक मुआवजा नहीं मिला है। आपको बताते चलें कि पंद्रह साल से मुआवजा नहीं मिलने से परेशान युवक मोबाइल टावर पर चढ़ गया। आप देख सकते हैं तस्वीरों में। वहीं टावर पर चढ़ने की सूचना के बाद भदेसर क्षेत्र के प्रशासनिक अधिकारी और पुलिस मौके पर पहुंच चुके हैं और युवक को समझा बुझाकर किसी तरह नीचे लाने की कोशिश की जा रही है।
हिंदुस्तान जिंक के बारे में मैं कुछ कहना चाहता हूँ। हिंदुस्तान जिंक ने हमारी ज़मीन वापस करी और मतलब आबादी कन्वर्सन होने के कारण से उन्होंने अपील कर ली थी और हमारे को एक भी रुपया नहीं दिया और उनके खाता धारक भी बन गए, वो मतलब हमारे हमारे खाते से कट के उनके खाते में जुड़ गई है। और जो प्रधानमंत्री की जो योजना चल रही है वो हमें मिल नहीं पाती है।
तो जैसा कि आप देख सकते हैं कि कैसे एक युवक जो है वो एक टावर पर चढ़ गया है। और आपको और सम, सलमान मंसूरी जी हमारे साथ जुड़ चुके हैं संवाददाता फोन लाइन पे। सलमान जी, एक बात बताइए कि आखिर ये पूरा मामला क्या है?
देखिए, मैं बता दूं कि ये गोसुंडा बांध है, उसके डूब क्षेत्र में एक किसान की खेती है, खेत है, उसको अव्याप्ति किया था हिंदुस्तान जिंक ने, उसका मुआवजा नहीं दिया था और मुआवजा पिछले पंद्रह साल से पेंडिंग चल रहा था।
हम्म
इसके चलते किसान थे वो परेशान थे और आज जो किसान का बेटा है वो टावर पे चढ़ गया और अपना जो अव्याप्ति का मुआवजा है जमीन का वो मांगने मांग कर रहा है।
तो ये युवक अभी तक नीचे उतरा कि नहीं उतरा सलमान जी?
देखिए, अभी थोड़ी देर पहले तक तो ये युवक नहीं उतरा था और मौके पर एन डी आर एफ की टीम उदयपुर से बुलाई गई है और यहाँ भदेसर के जो डिप्टी हैं वो मौके पर हैं, एस डी एम है वो मौके पर पहुंचे हैं और युवक के पिता से समझाइश कर उसको नीचे उतरवाने की पूरी कोशिश की जा रही है।
जी बहुत बहुत धन्यवाद आपका सलमान, महत्वपूर्ण जानकारी देने के लिए। चलते हैं और आपको बताते हैं बीकानेर की खबर। लोकसभा चुनाव के बीच बीकानेर में पुलिस ने नशे के खिलाफ कार्रवाई की है। एक कार से दंतौर पुलिस ने एक क्विंटल पचहत्तर किलो डोटा पोस्त जब्त किया है। पुलिस को देखते ही आरोपी मौके से भागने लगा, लेकिन पुलिस ने पीछा करते हुए आरोपी को धर दबोचा। पंजाब पुलिस ने वकील सिंह और मलकीत सिंह नाम के दो आरोपियों को गिरफ्तार कर लिया है। नशे में नशे की सामग्री के अलावा आरोपी की इनोवा कार को भी जब्त कर लिया गया है। और प्रदेश में डमी कैंडिडेट्स बिठाने के अलग अलग मामले में बड़ी कार्रवाई हुई है। इस मामले में एस एच ओ और पुलिस ने कार्रवाई तीन लोगों को गिरफ्तार किया है। एस ओ जी ने इस मामले में एक और पुलिस और दो लोगों को गिरफ्तार उन्होंने किया है। एस ओ जी ने कर्मचारी चयन बोर्ड की अध्यापक भर्ती परीक्षा व शारीरिक शिक्षा अध्यापक भर्ती परीक्षा में अपने स्थान पर डमी कैंडिडेट बिठाने वाले अरविंद कुमार को गिरफ्तार कर लिया है। अरविंद ने पंद्रह लाख रुपए देकर अपने बदले डमी कैंडिडेट बिठाया था। वहीं आर पी एस पी की वरिष्ठ शिक्षा अध्यापक का प्रतियोगी परीक्षा में डमी कैंडिडेट बिठाने के आरोप में आयोग ने चार लोगों पर एफ आई आर दर्ज कर लिया है। इस मामले में पुलिस ने दो लोगों को गिरफ्तार कर लिया है। पुलिस ने अजमेर के लोहावट निवासी कैलाश जांगू को गिरफ्तार कर लिया है और आरोपी कैलाश जांगू ने शिक्षक भर्ती परीक्षा में अपनी जगह डमी अभ्यर्थी को बैठाया था। और वहीं डीग की केथवाड़ा पुलिस ने नीमला गांव में दाबिश देकर फर्जी मैरिज ब्यूरो चलाने वाले पांच लोगों को गिरफ्तार कर लिया है। यह आरोपी अपंजीकृत मैरिज ब्यूरो खोलकर लड़कियों की शादी के नाम पर करोड़ों का फ्रॉड करते थे। इन आरोपियों पर पुलिस ने पांच पांच हजार का इनाम घोषित कर रखा था। आरोपी लड़कियों की शादी में दुगने पैसे और फर्नीचर, मोटरसाइकिल देने का वादा करके ठगी किया करते थे। पुलिस ने गिरफ्तार पांचों आरोपियों से पूछताछ शुरू कर दी।
और वहीं कोटा में नाबालिग से रेप के दोषी को पॉस्को एक्ट के उम्र कैद की सजा सुनाई है। साथ ही इक्कीस हजार रुपए जुर्माना भी लगाया गया है। आपको बताते चलें कि मामला छह महीने पुराना है। तेरह साल के नाबालिग को दोषी पड़ोसी गेहूं दिलाने के बहाने घर से बुलाकर साथ ले गया था, फिर उसके साथ दुष्कर्म की घटना को अंजाम दिया गया। विशिष्ट लोक अभियोजक ललित कुमार शर्मा ने बताया है कि कोर्ट ने अपने फैसले में टिप्पणी भी लिखी है। कोर्ट ने लिखा है कि जहां नारी की पूजा की जाती है वहां देवता भी निवास करते हैं। समाज में कन्या पूजन किया जाता है, लोग कन्याओं के चरणों को पूजते हैं। मनुष्य के द्वारा इस तरीके का घृणित कृत्य किया गया है। ऐसे आरोपी के खिलाफ नरमी का रुख नहीं अपनाया जाए। आपको बताते चलें कि मामला सामने आने के बाद से पुलिस ने इस मामले को जघन्य अपराध मानते हुए तत्काल कार्रवाई कर चालान पेश किया है और अदालत में बारह गवाहों के बयान दर्ज कर लिए हैं। उसके बाद कोर्ट ने आरोपी को आज सख्त सजा सुनाई है। और अगली खबर है अलवर से। अलवर के रैणी थाना इलाके के एक गांव में पत्नी के रील बनाने से परेशान होकर पति ने आत्महत्या कर ली है। आपने सही सुना है, यह मामला छह अप्रैल का बताया जा रहा है, जिसके बाद सोशल मीडिया पर एक वीडियो सामने आया है जिसमें पत्नी की रील पर भद्दे कमेंट्स को लेकर कह रहा है कि अच्छा आदमी कभी भी ऐसे कमेंट्स नहीं करते। परिजनों ने बताया है कि यह वीडियो मृतक ने सुसाइड करने से एक दिन पहले बनाया था। हालांकि हालांकि पुलिस का कहना है कि यह वीडियो पुराना है। रानी थाना एस एच ओ प्रेमलता वर्मा ने बताया है कि मृतक सिद्धार्थ मीना के परिजनों ने छह अप्रैल को मामला दर्ज करवाया था। रिपोर्ट के अनुसार सिद्धार्थ दौसा में स्वास्थ्य विभाग में एल डी सी के पद पर कार्यरत था।
सोशल मीडिया वाली बात आ रही है, उसकी वाइफ जैसे रील्स बनाती थी, उसको अपलोड करती थी मीडिया पर, उसके काफ़ी फॉलोअर्स भी बताए जा रहे हैं। इस संदर्भ में गहनता से अभी इंक्वायरी की जा रही है। अभी तक की जो इंक्वायरी हुई है इसमें कोई ऐसे आपराधिक चीज़ निकल के सामने नहीं आई है।
और आपको बता दें, करौली में लगातार दूसरे दिन दर्दनाक हादसा हुआ है, जहां रोडवेज बस की चपेट में आने से एक इक्कीस साल के युवक की मौत हो गई है। मृतक के परिवार ने प्रशासन के खिलाफ जमकर प्रदर्शन किया है और पचास लाख रुपए के मुआवजे की मांग भी की है। करौली जिले मुख्यालय पर इन दिनों चैत्र मेला लगा हुआ है और मेले में लगे लग रही भीड़ के कारण राजस्थान राज्य परिवहन निगम के चालकों की बड़ी लापरवाही और मनमानी देखने को मिल रही है। इसी का नतीजा है कि आज दूसरे दिन भी हादसा हुआ है, जिसमें एक युवक की मौके पर मौत हो गई है। मेले के दौरान हादसे का यह दूसरा मामला है। करौली में अब तक दो दिन में दो मौतें हो चुकी हैं। राजस्थान राज्य परिवहन निगम बस से हो गई है ये दो, दोनों मौत, जिसको लेकर ग्रामीणों ने राजस्थान राज्य परिवहन निगम के खिलाफ जमकर नारेबाजी की है, धरना प्रदर्शन किया है। करौली विधायक और प्रशासन के समझाने के मामले के बाद ये पूरा जो मामला है किसी तरह शांत हुआ है।